आसमान में उडान भरने का एक एडवेंचर रखने वाले लोगों के लिए एक अच्छी ख़बर आपको बता दें अब ड्रोन भी आपके लिए मददगार बनने वाला है अब ड्रोन के जरे भी इनसान हवा में उडान भर पाएगा पूने बेस्ट एक स्टार्ट अप ने डेश का पहला यात्री ड्रोन वरुन बनाया है DRDO ने से मानता हासिल प्राप्त करने के वास स्टार्ट अप हेवी लिफ्ट यूटिलिटी ड्रोन को तियार कर लिया गया है इस ड्रोन की सबसे बड़ी खासित यह है कि पाइलेट रही तिया ड्रोन 130 किलो तक का पेलोड लेकी जा सकता है इसके इस्तेमाल मेडिकल एंबुलेंस या फिर एवेक्वेशन में इस्तेमाल किया जा सकता है इस ड्रोन का ट्राइल प्रधान मंतरी मोधी, रक्षा मंतरी और नेवी चीफ के सामने हो चुका है वरुन पर देखे हमारी से योगी स्वाराली जोशी राव की एक खास रिपोर्ट पूर्ण रूप से भारतिय बनावट का ड्रोन जो की इनसान को लेकर उड़ सकता है वो पूने के चाकन में इंडस्ट्रियल जो की डिफेंस इंजीनियरिंग स्टार्ट अप है वहाँ बनाया गया है हम आपको दिखाते हैं ये ड्रोन जो आप देख सकते हैं हमारे साथ मृदल बबबर जी भी जुड़ चुके हैं जो कि इस इंस्टिट्यूट के डिरेक्टर है उनसे जानेंगे कैसा इसका यूटिलिटी होगा और कैसे इसके इस फीचर्स है स्पेसिफिकेशन्स है जर आप हमें यह बताईए कि कैसे इसका यूज होगा और क्या खास बात है यह जो आप क्राफ्ट देख रहे हैं यह देश का पहला ओल इलेक्रिक हुमन केरिंग फ्लाइंग प्लैटफॉर्म है जिस जो की एक सो तीस किलो का वजन या एक सो तीस किलो का वजन या फिर एक इनसान को उठाके उड़ पाए तो सबसे खास बात जो इस क्राफ्ट की है वो है इसके फेल सेफ अगर आप जो यह देख रहे हैं इसके अंदर आठ आम है और इसके सोला पंखे हैं अगर इसकी एक पूरी की पूरी आम बंद हो जाती है तो भी यह द्रोन हवा में उड़ता रहेगा साथी साथ अगर दूसरी आम भी इसकी बंद हो जाती है तो भी यह हवा में उड़ता रहेगा इसके बाद जो इसके अंदर खास चीज़ है वो है इसका दिमाग जैसे हमारा एक दिमाग होता है वो हमें बताता है हम अपनी आख और तीसरे के बाद चोथे पर शिफ्ट होता है, तो चारो दिमाग साथ थी साथ हमारे चलते रहते हैं और इस ड्रोन को हवा में रखते हैं, अगर ये ड्रोन चार दिमाग के बाद और प्रोपल्शन सिस्टम के बाद कोई दुरगटना हो जाती है, अगर सब कुछ फेल हो जा बचाएगा.